Hello friends, crime against women की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम अपने CRIME AGAINST WOMEN में थर्ड यूनिट का फर्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। फर्स्ट टॉपिक है sexual harassment at work place act 2013। इस एक्ट के बारे में जैसा कि आपको पहले बताया है कि जब तक ये एक्ट नहीं आया था तो विशाखा के केस की गाइडलाइंस को ही इसमें फॉलो किया जाता था। ऐसे केसेस जो कि SEXUAL HARASSMENT से रिलेटेड हैं उसमें नियोक्ताओं के अधिकार और जो भी गाइडलाइन कोर्ट द्वारा लागू की गई थी उन्हें एक एक्ट के समान प्रभावी किया गया था। हमने इसमें पहले सेकंड टॉपिक इसीलिए ले लिया था क्योंकि पहले गाइडलाइंस द्वारा जो हमें केस के द्वारा जो गाइडलाइन दी गई पहले उनको फॉलो किया गया, उसके बाद 2013 में केस ये सॉरी एक्ट हमारे सामने आया जिसको कि महिलाओं के लिए सुरक्षा प्रदान करने के लिए लाया गया। जैसा कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं अनु अपने कॉन्स्टिट्यूशन में कि भारतीय संविधान जो है वो महिलाओं को अपने व्यवसाय से या पेशे को करने के लिए ऐसे अधिकार प्रदान करता है या ऐसे अधिकार देता है जो कि SEXUAL HARASSMENT से रहित वातावरण हो, ऐसा वातावरण प्रदान करने का अधिकार देता है। सेक्शन सॉरी आर्टिकल 14, 15 और 21 के आगे अंतर्गत महिलाओं को सुरक्षा दी जाती है, अधिकार दिया जाता है कि वो ऐसे वातावरण में कार्य करें। एक तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें ये राइट देता है, सेकंड हमें ह्यूमन राइट्स भी ये राइट देते हैं महिलाओं को कि जिसके अंतर्गत महिलाओं को ऐसा वातावरण दिया जाए जिसमें कि वो अपने को सेफ फील करें, जिसमें SEXUAL HARASSMENT ना हो। ऐसी ही एक अब ऐसा ही एक अभिसमय था जिसमें आया जिसका भारत द्वारा अनुसमर्थन किया गया। इस अभिसमय का नाम था महिलाओं के विरुद्ध प्रत्येक प्रकार के भेदभावपूर्ण व्यवहार का समापन अधिनियम। इस अधिनियम का भारत द्वारा अनुसमर्थन किया गया और इस अधिनियम इस अधिनियम के अंतर्गत और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा जो प्रावधान आए हैं जिसमें महिलाओं के लिए जो SEXUAL HARASSMENT है उनका निवारण, उनका प्रतिषेध, उनका अनुतोष है, इसी की आलोक में, इसी के प्रकाश के अंतर्गत इस एक्ट को लाया गया। ये एक्ट जो है ये ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल 2013 को जम्मू कश्मीर राज्य को छोड़कर संपूर्ण भारतवर्ष में एक समान रूप से प्रभावी किया गया और इसमें जो धाराएँ हैं वो हमें आ, महिलाओं को जो प्रोटेक्शन देती है उनके बारे में हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि सेक्शन टू हमें डिफाइन करता है उस एक्ट में आने वाले जो ऐसे शब्द हैं उनका क्या लीगल मीनिंग लिया जाएगा। अब इस एक्ट के अंतर्गत जो वर्ड आते हैं उनकी मीनिंग क्या होगी? हालाँकि आपकी जो स्क्रीन पे डेफिनेशन चल रही उसमें पीड़ित महिला का नहीं इसमें दे रखा है, लेकिन जब ये एक्ट जो है सबसे पहले इसमें पीड़ित महिला का स्थान है तो पीड़ित महिला की डेफिनेशन मैं आपको थोड़ा सा बता दूँगी कि पीड़ित महिला किसी भी आयु की महिला, चाहे वह नियुक्त है या नहीं है, तथा जो आरोप लगाती है कि उसके साथ SEXUAL HARASSMENT हुआ है या उसको ऐसे हैरेसमेंट का शिकार होना पड़ा है, वह प्रतिवादी द्वारा हैरेस की गई है, ऐसी महिला को क्या कहा जाएगा? पीड़ित महिला कहा जाएगा, जो कि सेक्शन टू के टू ए में डिफाइन की गई है। नेक्स्ट इसमें यूँ तो काफ़ी डेफिनेशन और हैं, जैसे कर्मकार किसे कहेंगे, नियोक्ता किसे कहेंगे, लेकिन हम इसमें कुछ खास परिभाषाओं को हम आपके सामने लेते हैं, जो कि मुख्य रूप से आपके एग्ज़ाम में भी शॉर्ट नोट के तरीके से भी आ सकते हैं, क्योंकि ये कई कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं जो कि आ जाते हैं, जैसे कार्यस्थल की, की किसे कहते हैं, कार्यस्थल को परिभाषित कीजिए या कार्यस्थल को व्याख्या की, की व्याख्या कीजिए, या उत्पीड़न किसे कहते हैं या उत्पीड़न के मुख्य तत्व क्या हैं। तो ऐसे शब्द हम इसमें लेंगे। तो नेक्स्ट है इसमें कि SEXUAL HARASSMENT की क्या मीनिंग है। तो SEXUAL HARASSMENT की मीनिंग है कि ऐसा कोई अप्रिय कार्य, ऐसा कोई व्यवहार जिससे कि कितने तरीके से होगा वो, फिजिकल कांटेक्ट द्वारा, या डिमांड ऐसी जो कि सेक्सुअल फेवर के लिए डिमांड करने की, या सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क है, या कोई ऐसी पोर्नोग्राफी या कोई ऐसा लिटरेचर शो करना किसी महिला को, या और ऐसा कोई अनवेलकम फिजिकल, चाहे वो वर्बली हो चाहे नॉन वर्बली हो, ऐसा कोई कंडक्ट जो कि सेक्सुअल नेचर का होगा, उसे हम क्या कहेंगे, SEXUAL HARASSMENT कहेंगे। नेक्स्ट है सेक्शन टू ओ में कि वर्क प्लेस किसे कहा जाएगा। इसमें डिफाइन किया गया है कि कोई भी ऐसा विभाग, ऐसा संगठन, संस्था, कार्यालय या कार्यालय की कोई शाखा जिसमें या तो स्वामित्व में हो किसी की या पूर्णतः या आंशिक रूप से क्या हो उसे फंड प्रोवाइडेड हो, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फंड प्रोवाइडेड अगर है तो इस ऐसी जगह या कोई व्यक्ति क्षेत्रीय संगठन, व्यक्तिगत उपक्रम, कार्य, उद्यम या कोई संस्था है, चाहे उस न्यास द्वारा बनी हुई हो या गैर सरकारी संगठन हो, जो चाहे वो कमर्शियल पर्पस के लिए बनी हो या किसी कौशल विकास के लिए बनी हो या एंटरटेन करने के लिए बनी हो, चाहे हेल्थ से रिलेटेड हो, चाहे एजुकेशन से रिलेटेड हो। अगर ऐसी कोई संस्था है जिसमें कि ऐसी गतिविधियाँ की जाती हैं जो कि किसी सामान को चाहे विक्रय करती हों या सेवा देती हों, वो भी कार्यस्थल की डेफिनेशन के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट है कोई हॉस्पिटल है या नर्सिंग होम है, वो भी वर्क प्लेस की डेफिनेशन के अंतर्गत आएगा। कोई ऐसे स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूशन है, स्टेडियम है, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है या और कोई क्रीड़ा स्थल हो जहाँ पर प्रशिक्षण के लिए जो गतिविधियाँ हैं, ऐसी अन्य क्रीड़ा संबंधी गतिविधियाँ हैं जो कि प्रशिक्षण के लिए नहीं है, उनको भी किसके लिए माना जाएगा? वर्क प्लेस माना जाएगा। और अगर नियोक्ता द्वारा नियोक्ता द्वारा कोई ऐसी अगर प्रोवाइड करवाया जाता है आने जाने का साधन या रेजिडेंस, तो ऐसी स्थिति में अवधि कोई स्थल ऐसा नियुक्त व्यक्ति नियोजन के अनुक्रम में किस टाइम पे, सर्विस टाइम पर नियोक्ता द्वारा उपलब्ध करा गया कराया गया है, चाहे उसमें आवागमन का साधन हो, चाहे ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्ट की भी जो सुविधा है वो भी इस कार्यस्थल के अंतर्गत आएगी। ये सेक्शन टू ओ हमें डिफाइन करता है। ये जो अभी हमने डिटेल लिया इसी से रिलेटेड आपके सामने ये भी है कि किस किस को कि ये सेक्शन, ये एक्ट हमारे सामने कैसे आया, ये इसी का ग्राफ है जिसको आप थोड़ा सा इजी वे में पढ़ सकते हैं कि 2007 में बिल बन करके आया, कि ये एक्ट जो है कैसे धीरे धीरे वो कौन से स्टेप्स हैं जिनमें चल करके ये एक्ट को एक एक्ट की मान्यता मिली या एक्ट बन करके तैयार हुआ। 2007 में बिल ड्राफ्ट हुआ, 2010 में बिल को इंट्रोड्यूस करवाया गया लोकसभा में, फिर उसके बाद 2012 में इसको लोकसभा में अटेम्प्ट किया, वो लाया गया, इंट्रोड्यूस फिर से करवाया गया और 2012 में इसको लोकसभा द्वारा पास कर दिया गया। फिर 2006, 26 फरवरी 2016 को ये फिर से क्या हैरेसमेंट का जो एक्ट है ये राज्यसभा में लाया गया, फिर राज्यसभा द्वारा पास होकर के आपके सामने एक्ट बन करके आया है। इसका ये एक ग्राफ आपके सामने दिया गया है। नेक्स्ट है सेक्शन थ्री। सेक्शन थ्री के अंतर्गत क्या आता है?
Section four sorry section four हमें बताता है कि इसके जो इसमें आंतरिक परिवाद समिति है या इंटरनल कंप्लेंट के लिए जो कमेटी बनाई जाती है, वो कमेटी का निर्माण किस तरीके से होगा और उसमें कौन-कौन सी प्रोसेस फॉलो की जाएंगी, इसके बारे में बताती है कि इसमें एक जो जहाँ पर भी एक कर्म जो कार्यस्थल है वहाँ पर कर्मकारों की SEXUAL HARASSMENT को रोकने के लिए और अगर कोई ऐसी घटना हो जाती है तो उसमें जो पीड़ित व्यक्ति है उसको न्याय दिलाने के लिए एक सेक्शन फोर के अंतर्गत जो एम्प्लॉयर हैं उनके उनसे अपेक्षा की जाती है कि वो एक ऐसी इंटरनल कमेटी का निर्माण कराए जो कि इनकी कंप्लेंट्स को सुने, जो कि इसमें पीड़ित महिला है उसकी कंप्लेंट को सुनने के लिए एक कमेटी बनाई जाए। अब इस कमेटी की संरचना किस प्रकार से की जाएगी इसके बारे में लॉ ने ही हमें गाइडलाइंस दे रखी है, लॉ ने ही लॉ बनाए गए हैं, सेक्शन में इसको डिफाइन किया गया है कि कैसे इसकी संरचना की जाएगी। तो इसमें बताया है कि जो इसकी संरचना होगी, इस परिवाद समिति में जो इसकी पीठासीन अधिकारी होगी, जो महि-, वरिष्ठ महिला होगी, जो ऑफिस की जो सबसे ज़्यादा सीनियर लेडी होगी, वो इसकी कौन होगी, अधिकारी होगी। और या अगर ऐसे कोई महिला नहीं है, किस ऐसी महिला कम नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा सीनियर पोस्ट में है, तो अन्य जो भी प्रशासनिक या अन्य अधिकारी हैं उनको इस पोस्ट के लिए नॉमिनेट किया जाएगा। इसके अतिरिक्त नेक्स्ट सेक्शन हमें बताता है कि इसमें जो महिलाएं हैं वो दो सदस्यों से कम, इसके जो सदस्यों की संख्या होगी वो दो से कम नहीं होगी। सेक्शन फोर टू बत-, बताता है कि इसमें जो नॉमिनेटेड महिला है उस, तो इसमें जो महिलाएं हैं, क्या हो गया, कम से कम दो महिलाएं होंगी और जिनको कि एक्सपीरियंस होगा एक तो लीगल नॉलेज का, और जिन्हें समाज में महिलाओं के सम-, प्रति होने वाले अत्याचारों के लिए या महिलाओं के क्षेत्र में कार्य करने वाली कोई समाजसेवी संस्था से वो रिलेटेड होंगे। और एक सदस्य जो होगा वो गैर सरकारी संगठन का होगा जो महिलाओं के हितों के लिए समर्पित होगा, जो किसी एनजीओ का भी हो सकता है या अन्य किसी क्षेत्र का होगा जो कि महिलाओं के लिए काम करता है। इसमें जो है ये कंपलसरी है कि 50% सदस्य महिलाएं ही होंगी, इसमें महिलाओं का ही वर्चस्व होना ज़रूरी है। आगे इसके कार्यकाल के लिए कहा जाता है इसका क्या टेन्योर रहेगा, क्या इसमें आ, आगे सदस्यों की किस तरीके का उनका कार्यकाल रहेगा। इसमें प्रत्येक सदस्य जो कि इंटरनल कंप्लेंट कमेटी का मेंबर है, वो नामित सदस्य है, वो अपने नामित होने के तीन वर्ष की अवधि से ज़्यादा समय के लिए सदस्य नहीं रहेगा। और जो गैर सर, सरकारी संगठन का नामित व्यक्ति है वो इस प्रक्रिया को उसको जो इसके लिए फ़ीस के लिए जो है कि उनको क्या फ़ीस दी जाएगी तो उनके लिए है कि जो भी इसके अंतर्गत तय किया जाएगा कि इसमें जो भी फ़ीस ये लोग नियत करेंगे वो फ़ीस उनको पहले से डिसाइडेड होगी कि कितनी उनको फ़ीस दी जाएगी, वो फ़ीस जो भी तय की जाएगी वो फ़ीस इनको दी जाएगी। ये इसी से रिलेटेड आपका कि मेंबर जो हैं कि कौन मेंबर होगा कि सीनियर जो महिला है वो उसकी मेंबर होगी। अगर बहुत ज़्यादा पीठासीन अधिकारी महिला नहीं है तो वरिष्ठ महिला कर्मचारी होंगी। और जो मेंबर होंगे वो दो मेंबर होंगे जो कि महिलाओं के बीच में से ही होंगे और एक कोई एनजीओ से रिलेटेड होगा जो कि महिलाओं से संबंधित कार्यों को करते होंगे और लीगल नॉलेज जिनको होगा एक महिला वो होगी, इसमें फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा महिला सदस्य होंगे। इसके बारे में ही आपको इस सामने एक दे रखा है। नेक्स्ट है इसमें एक तो नेक्स्ट है इसमें सेक्शन सेवन जो कि बताता है कि इनके कार्यकाल को अगर कोई निष्कासित इसमें से सदस्य को कर दिया जाता है या उसको कम, कमेटी से निकाल दिया जाता है या उसका कार्यावधि समाप्त तो हो जाती है तो नेक्स्ट को अगर तो किस किन आधारों पर उसको अगर निष्कासित करने की ज़रूरत पड़े तो किन आधारों पर पीठासीन अधिकारी जो है वो परिवाद समिति के सदस्यों को निष्कासित कर सकता है। सबसे पहले तो यह है कि अगर वो सेक्शन 16 के रूल्स को फॉलो नहीं करता है तो ऐसे में उसको निष्कासित किया जा सकता है। और सेक्शन 16 का मतलब है कि इसमें होता है कि यदि कोई व्यक्ति जो परिवादी है उसके नाम को आप डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे, गोपनीयता उसमें रखी जाती है, तो अगर वो ऐसी गोपनीयता के नियम को तोड़ते हैं तो उनको निष्कासित कर दिया जाएगा। किसी भी अपराध में अगर वो दंडित किया गया है या कोई जाँच चल रही है तो ऐसे व्यक्ति को भी उससे निष्कासित कर दिया जाएगा। और अगर कोई अनुशासनात्मक कार्रवाइयाँ उनके खिलाफ चल रही हैं और या वो लंबित हैं, अगर अभी पेंडिंग भी चल रही हैं, तो ऐसे व्यक्ति की ऐसी नॉलेज आने पर उसको भी ऐसे पद से नियुक्त उसको निष्कासित कर दिया जाएगा। और अगर कोई व्यक्ति अपने पद में रहते हुए इस पद की गरिमा को या इस पद का दुरुपयोग करने के करने के लिए करना चाहता है जो कि जनहित के विरुद्ध है, तो ऐसी कंडीशन में उसे पद से निष्कासित करने के लिए ये आधार हैं जो कि सेक्शन फोर की सब क्लॉज फाइव में दिए गए हैं।
इसमें जो है कि अगर ये जो ऐसे निष्कासित कर दिए जाते हैं या किसी का, कार्यकर्ता का कार्यकाल पूरा हो जाता है, जैसे कि आपको बताया है कि कितना है मैक्सिमम थ्री इयर्स अपने नॉमिनेशन की डेट से मैक्सिमम थ्री इयर्स उसका कार्यकाल होगा। अगर किसी भी तरीके से कोई रिक्ति हो जाती है, कोई पद खाली हो जाता है, तो उसको भरा जाने के लिए फिर से किसका फॉलो किया जाएगा, यही जो सेक्शन फोर में इनकी इंटरनल कमेटी की जो कंप्लेंट कमेटी की जो रचना का तरीका दिया गया है, फिर इसी सेक्शन फोर को ही फॉलो किया जाएगा। नेक्स्ट है सेक्शन सेवन। सेक्शन सेवन जो है वो देता है किसके बारे में, स्थानीय परिवाद समिति के गठन और उसकी सदस्यता के बारे में हमको डिटेल देता है कि कैसे उसको उस कमेटी की सदस्यता इसमें की जाएगी, कैसे उसका गठन किया जाएगा। सेक्शन सेवन में ये है कि स्थानीय परिवाद समिति सामाजिक कार्य के क्षेत्र में महिलाओं के मामले को समर्पित ऐसी महिलाओं द्वारा निर्मित होगी जो कि महिलाओं के कार्य से समर् के प्रति समर्पित हों और कहाँ की वो सामाजिक कार्य के क्षेत्र की महिलाएँ हों, उनके द्वारा इसका गठन किया जाएगा। तो इसमें है एक तो फर्स्ट है कि इसमें जो स्थानीय परिवाद समिति की अध्यक्ष होगी वो महिला, ऐसी महिला होगी जो महिला क्षेत्र के कार्य कर, का, कार्यों में समर्पित होगी, किसी एनजीओ से हो सकता, मतलब वहाँ के महिलाओं से संबंधित कार्य वो करती हो, ऐसी महिला को इसमें अध्यक्ष पद के लिए नामित किया जाएगा। किसके लिए? अभी आपने जो पहले पढ़ा वो तो थी इंटरनल कंप्लेंट कमेटी जो कि सेक्शन फोर में डिफाइन की गई है। अब सेक्शन सेवन में जो है वो क्या है, स्थानीय परिवाद समिति है जो कि लोकल स्तर पे कार्य करती है। तो इसके लिए एक तो सेकंड है कि इसमें तो जो महिला, एक तो महिलाओं के कार्य में समर्पित हो, वो लोकल स्तर की कार्य के लिए उनको सदस्य इसमें नॉमिन अध्यक्ष या प्रमुख महिला को उसमें नॉमिनेट किया जाएगा। सेकंड है कि ऐसे सदस्य को नामित किया जाएगा जो कि ब्लॉक स्तर पे या तहसील स्तर पे या वार्ड स्तर पे या म्यूनिसिपल लेवल में काम करते होंगे, जो कि किसमें आएगा, सेक्शन सेवन सब क्लॉज टू में ये डिफाइन किया गया है कि वो जो उस स्तर का कार्यकर्ता का में जॉब करता है, जो कि या तो ब्लॉक स्तर पे करता है या तहसील स्तर पे या वार्ड में या किसी म्यूनिसिपैलिटी में कार्य करने वाला व्यक्ति है। इसमें सेक्शन सेवन का नेक्स्ट सी आता है, जिसमें दो सदस्य, जिसमें कि कम से कम दो में से एक सदस्य जो है कि वो महिला होगी और ऐसी गैर सरकारी संगठन या संघ से नामित की जाएगी जो कि महिलाओं से संबंधित कार्य के लिए समर्पित हो, और ऐसी ऐसे व्यक्ति को जो SEXUAL HARASSMENT से रिलेटेड मामले हैं, इन मामलों से वो भलीभांति परिचित हो। और उसमें भी वरीयता स्तर पे उस व्यक्ति को नामित किया जाएगा जो कि लॉ की नॉलेज रखता हो, जो कि विधिक पृष्ठभूमि का हो, और कम से कम एक नामित व्यक्ति जो है वो किसमें से होगा, इनमें अनुसूचित जाति या अनुसूचित आदिवासी या पिछड़ा वर्ग, जो भी एस सी, एस टी या ओबीसी में से किसी एक समुदाय का होना चाहिए, जैसा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसकी गाइडलाइन द्वारा अधिसूचना दी जा सके, दी गई हो। नेक्स्ट है इसमें जिले में नियुक्त जो समाज कल्याण अथवा महिला कल्याण या बाल विभाग से संबंधित जो अधिकारी होंगे वो इसके पदेन सदस्य होंगे। अब आपने इसमें जो सेक्शन फोर में तो इंटरनल कमेटी थी जिसमें ऑफिस स्तर के लोग थे, जो स्थानीय स्तर में है इसमें आपने देखा है कि पहले तो जो अध्यक्ष है वो सोशल वर्कर या महिलाओं के लिए काम करने वाले होंगे। सेकंड जो वार्ड के या तहसील से रिलेटेड लोग हैं। थर्ड में कौन है, एक महिला जो कि एनजीओ द्वारा काम करती है महिलाओं के लिए, और एक किसमें है कि जो लॉ का नॉलेज रखती है, एक एससी एसटी या ओबीसी में से हो, और एक किसमें से बताया गया है जो कि समाज कल्याण, बाल कल्याण विभाग या ऐसे किसी अन्य जो बाल विभाग से या समाज कल्याण या महिला कल्याण से संबंधित व्यक्ति है, उसका इसमें वो, वो ये जो लास्ट है सेवन घ में, ये जो है ये इस डिपार्टमेंट का व्यक्ति जो है वो इसका क्या होगा, पदेन सदस्य होगा। अब कार्यकाल को लेकर के इसकी बात की जाती है कि इनका टेन्योर क्या होगा। इसका टेन्योर वही होगा जो कि जैसे कि जो कि इंटरनल कमेटी का है, इसमें भी दिया गया है कि चाहे समिति का अध्यक्ष जो है और पदेन सदस्य, प्रत्येक सदस्य जो हैं जो इस कार्यकाल के पद को धारण करेंगे, उनका कार्यकाल तीन वर्ष से अधिक का नहीं होगा। उनका कार्यकाल कितने का होगा, तीन वर्ष से अधिक का नहीं होगा। ये जो कमेटी है इसके लिए, इसको लेकर के एक छोटा सा ग्राफ बनाया है जिसमें आपको ये डिटेल में पता चल जाएगा कि अध्यक्ष कैसे होगा और मेंबर कैसे होंगे और एनजीओज के मेंबर, ये आपके जो अब मैं अभी तक एक्सप्लेन करी थी उसी का ग्राफ आपके सामने रखा है। इसमें अब इनके पद से निकालने और इन इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल जो कि इसमें नहीं है, इसमें सदस्यता के निष्कासन को लेकर के है। सदस्यता से पद से और सदस्यता से निष्कासन के लिए सेक्शन सेवन में भी वही सारी परिस्थितियाँ दी गई हैं जो कि सेक्शन फोर में पद से निकालने के लिए दी गई हैं। जो सेक्शन फोर की उपधारा किसमें था, फाइव में था कि वो सेक्शन सिक्सटीन के प्रावधान का उल्लंघन ना करता हो। आप ध्यान रखें, आप जितने भी हैरेसमेंट के केस सुनते हैं वो किसी ना किसी नाम से प्रचलित होते हैं, उसमें पार्टीज़ के नाम नहीं होते हैं, इसीलिए क्योंकि सेक्शन सिक्सटीन में उनके नामों को गोपनीय रखने की व्यवस्था की गई है। उनको अगर एक तो उसके ना सेक्शन सिक्सटीन को फॉलो नहीं करते हैं या उनके उनको दोषी ठहराया गया है किसी मेंबर को तो उनको निष्कासित कर दिया जाएगा, या अनुशासनात्मक कोई उनके खिलाफ कोई कार्रवाई चल रही है या अपने पद की गरिमा का किसी ने दुरुपयोग किया है, तो ऐसी स्थिति में इनको पद से निकाल दिया जाएगा। और इस पद की पूर्ति कैसे की जाएगी, जैसे कि पहले बताई गई है कि आकस्मिक किसी भी होने में उनकी, उनको नामांकन द्वारा इस पद की पूर्ति की जाएगी। अब नेक्स्ट इसमें भी आता है कि उनको शुल्क सदस्यों को किस प्रकार दिया जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसमें सेवन के क में, सेक्शन सेवन के क में एक तो कौन बताया मैंने, इस सॉरी ख में बताया कि कौन होगा, ब्लॉक, तहसील या वार्ड स्तर का व्यक्ति होगा सेवन ख में। और सेवन घ में मैंने बताया कि कौन होगा, कि समाज कल्याण या महिला कल्याण या बाल कल्याण का। तो इसमें शुल्क जो भी तय किया जाएगा वो उनको दिया जाएगा, तो सेक्शन एट के अधीन जो भी तय किया जाएगा सेक्शन आठ में कि उनको जो भी शुल्क तय किया जाएगा वो दिया जाएगा। लेकिन जो सेवन ख में और सेवन घ में जो व्यक्ति इसमें सदस्य होंगे उनको शुल्क नहीं दिया जाएगा। आज का लेक्चर इतने में ही ख़त्म करते हैं। इसका सेकंड पार्ट में आपको कि किस रीति से महिला अपने SEXUAL HARASSMENT के लिए परिवाद लाएगी और आगे की और इसमें सेक्शन जो नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व हैं उनको हम आगे करेंगे। इसमें आगे नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे कि सेक्शन नाइन के अंतर्गत वो कैसे इस परिवाद को लाएगी। ठीक है, okay, have a nice day.